नमस्कार, मैं हूं अमित पालित और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, अरविंद केजरीवाल के डिप्टी यानी कि मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। पूरे 17 महीने बाद मनीष सिसोदिया तिहाड़ जेल से बाहर निकलने जा रहे हैं। 17 महीने और 18 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने शराब घोटाले में मनीष सिसोदिया को जमानत दे दी है। यह जमानत उन्हें ईडी और सीबीआई दोनों ही मामलों में दी गई है। ऐसे में अब सिसोदिया जेल से बाहर निकल आएंगे। मनीष सिसोदिया आज ही जेल से छूट सकते हैं और मनीष सिसोदिया को जमानत देते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने वजह भी बताई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सिसोदिया की ट्रायल में देरी हुई है, जिससे सिसोदिया के स्पीडी ट्रायल के अधिकार का हनन हुआ है। और दूसरी वजह बताई है, सबूतों से छेड़छाड़ नहीं हो सकती क्योंकि अब यह जांच एजेंसियों के पास मौजूद है। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि जमानत रूल है जबकि जेल अपवाद है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जमानत देते वक्त कुछ टर्म एंड कंडीशन भी रखे हैं। अब टर्म एंड कंडीशन क्या है आपको बताते हैं। सिसोदिया को 10 लाख रुपए का बॉन्ड भरना होगा, सीएम ऑफिस या सचिवालय नहीं जाना होगा, साथ ही अपना पासपोर्ट भी सरेंडर करना होगा। इसी तरह से पुलिस के यानी पुलिस थाने में जाना होगा, हाजिरी भी लगानी होगी। तो तमाम ऐसी शर्तें हैं जो रखी गई हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है जो सियासत के लिहाज से देखा जाए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, अरविंद केजरीवाल के deputy second in command Manish Sisodia को जेल से बेल मिल गई है। यानी कि अब मनीष सिसोदिया 17 महीने बाद जेल से बाहर आएंगे। अरविंद केजरीवाल खुद इस वक्त जेल में मौजूद है। जैसा आप जानते हैं कि आने वाले चुनाव है, चाहे वो हरियाणा के चुनाव हो जो सबसे महत्वपूर्ण हो जाते हैं आम आदमी पार्टी के लिए, जहां इस वक्त आम आदमी पार्टी के नेता प्रचार भी कर रहे हैं। ऐसे में मनीष सिसोदिया अगर जेल से बाहर आ रहे हैं तो चुनावी क्षेत्र में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। सबसे बड़ी बात है, पार्टी का जो मोराल बूस्ट होगा वो बहुत अहम है। सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से जमानत तो मिल गई है, लेकिन इसके साथ ही कोर्ट ने कई शर्तें भी रखी हैं। कोर्ट ने जमानत देते वक्त कहा है कि मनीष सिसोदिया सीबीआई और ईडी के मामले में 10-10 लाख रुपए का बेल बॉन्ड भरेंगे। इसके साथ ही सिसोदिया को अपना पासपोर्ट जमा करना होगा सिक्योरिटी एजेंसीज के पास। कोर्ट ने यह भी कहा है कि सिसोदिया सबूतों और गवाहों को प्रभावित करने की कोशिश नहीं करेंगे। इसके साथ ही सिसोदिया को हर सोमवार को नजदीकी पुलिस थाने जाकर रिपोर्ट यानी हाजिरी लगाने होंगी। तो ये चंद वो शर्तें हैं जो मनीष सिसोदिया के लिए रखी गई है। मनीष सिसोदिया से जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको बता दें, तिहाड़ सूत्रों के मुताबिक तिहाड़ जेल के गेट नंबर 3 से और मनीष सिसोदिया निकल सकते हैं। और मनीष सिसोदिया तिहाड़ की जेल नंबर 1 में बंद हैं और जेल नंबर 1 में बंद कैदी जेल के गेट नंबर 3 से बाहर आते हैं। सूत्र यह भी बता रहे हैं कि सिक्योरिटी को लेकर कोई कंसर्न हो तो फिर किसी और गेट से भी निकाला जा सकता है अरविंद मनीष सिसोदिया को। तिहाड़ जेल सूत्रों के मुताबिक उन्हें बेल ऑर्डर मिलने के बाद ही निर्भर करता है कि किस वक्त उन्हें जेल से बाहर आने दिया जाएगा। तो फिलहाल कोर्ट से जब ऑर्डर आएंगे उसके बाद यह तय हो जाएगा कितने बजे मनीष सिसोदिया तिहाड़ से बाहर आ रहे हैं। अब दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी इस खबर को सुनते ही रो पड़ी। आतिशी ने कहा कि झूठे केस में सिसोदिया को फंसाया गया। मनीष सिसोदिया दिल्ली शिक्षा क्रांति के जनक हैं और यह जीत उन बच्चों की जीत है जिनके लिए सिसोदिया ने काम किया, शिक्षा का लेवल दिल्ली में ऊपर किया।
दिल्ली के शिक्षा क्रांति के जनक मनीष सिसोदिया को, जिनको एक झूठे केस में, जिनको एक झूठे केस में 17 महीने तक जिन्हें 17 महीने तक एक झूठे केस में फंसाकर जेल में रखा गया। आज का दिन भारत के इतिहास में, भारत की शिक्षा व्यवस्था के इतिहास में जाएगा कि उस शिक्षा क्रांति के जनक की आज बेल हुई, आज सच्चाई की जीत हुई, शिक्षा की जीत हुई, दिल्ली के बच्चों की जीत हुई।
तो आपने यहां पर भावुक होते देखा आतिशी को। आतिशी लंबे वक्त से मनीष सिसोदिया के साथ मिलकर काम करती रही हैं, आंदोलन के दौर से लगातार वो जुड़ी रही हैं और यही वजह कि शायद वो अपने भावनाओं को रोक नहीं पाई। अब दिल्ली के आपके दफ्तर में भी जश्न का माहौल है। सौरभ भारद्वाज इस वक्त मौके पर मौजूद है, यानी पार्टी ऑफिस में है और मिठाई खिलाया जा रहा है, एक दूसरे को जश्न मनाया जा रहा है, ढोल नगाड़े बज रहे हैं, समर्थक झूम रहे हैं। सौरभ भारद्वाज ने IndiaTV से बातचीत की और कहा कि यह सत्य की जीत है। 17 महीने तक झूठे केस में सिसोदिया को फंसाया गया, कोर्ट के फैसले का स्वागत वो करते हैं, लेकिन सच्चाई तो है कि यह केस अभी भी अपने जगह पर है, सिर्फ जमानत मिली है।
आदमी पार्टी में जश्न का माहौल है। सौरभ भारद्वाज और आम आदमी पार्टी के सभी कार्यकर्ता आपस में मिठाई बांट रहे हैं, ढोल बज रहे हैं। सौरभ जी, सौरभ जी क्या कहेंगे, जश्न का माहौल है,
बहुत खुशी की बात है, मनीष जी वापस आ रहे हैं, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है।
तो इस समय आम आदमी पार्टी के सभी बड़े नेता आम आदमी पार्टी कार्यालय में मौजूद है और जश्न मनाया जा रहा है क्योंकि उनके जो सबसे बड़े नेता थे मनीष सिसोदिया, उन्हें 17 महीनों बाद जो है बेल मिली है। मनीष सिसोदिया को 17 महीने बाद सुप्रीम कोर्ट ने बेल दे दी है। आम आदमी पार्टी के नेता सौरभ भारद्वाज हमारे साथ हैं। सर, क्या कहेंगे इस बेल?
देखिए, ये बहुत बड़ा लैंडमार्क जजमेंट आया है और ये मामला सिर्फ मनीष सिसोदिया जी के लिए नहीं, तमाम ऐसे राजनीतिक लोग जो इस तरीके से ईडी और सीबीआई के मामलों में जेल में हैं, उनके लिए एक राहत की खबर लेके आया है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ टिप्पणियां जो की वो बहुत ज़रूरी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बार-बार कही, bail is a matter of right, jail is an exception. जब तक किसी आदमी के ऊपर कोई गुनाह साबित ही नहीं हुआ, आप उसको जेल में कैसे रख सकते हैं? जिस तरीके का ये मामला है, जिसके अंदर हजारों पेज के डॉक्यूमेंट्स रखे गए हैं, 200-250, अ, विटनेसेस रखे गए हैं, उसके अंदर तो ट्रायल को कंप्लीट करने में वर्षों लगेंगे। क्या बिना साबित किए कुछ भी आप वर्षों तक किसी को जेल में रख सकते हैं? जवाब है नहीं रख सकते आप। एजेंसी की गलती है कि उन्होंने अक्टूबर के अंदर सुप्रीम कोर्ट से वादा किया कि 6 से 8 महीने के अंदर हम ट्रायल खत्म कर देंगे। एक साल होने को आ रहा है, ट्रायल शुरू भी नहीं हुई है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पे भी एजेंसी की खिंचाई की। कोर्ट ने यह भी कहा कि जिस तरीके से एक मामला कोर्ट में साबित हो जाए, आप साबित कर दीजिए, कन्विक्शन करिए, सेंटेंस करिए, 5 साल नहीं 10 साल सजा दीजिए, वो सजा हो जाएगी। मगर जब कुछ साबित ही नहीं हुआ, आपकी ट्रायल शुरू ही नहीं हुई, तो आप किसी को कैसे सजा दे सकते हैं? आप कैसे किसी को 17 महीने जेल में रख सकते हैं? कोर्ट ने यह बात भी कही कि बार-बार जो टेम्परिंग के बारे में बात की जा रही है वो कैसे हो सकती है जब सबूत आपके सारे डॉक्यूमेंट्री हैं और वो कोर्ट के अंदर ऑलरेडी दाखिल की जा सकते हैं, किए जा चुके हैं, तो इसके अंदर कोई मतलब नहीं बनता।
और मनीष सिसोदिया को दिल्ली शराब नीति घोटाले से जुड़े सीबीआई और ईडी दोनों ही केस में राहत मिली। अब सीबीआई ने भ्रष्टाचार केस में सिसोदिया को 26 फरवरी 2023 को गिरफ्तार किया था। ईडी ने 9 मार्च 2023 को उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया था। अब उन्होंने 28 फरवरी 2023 को मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को जमानत देते हुए क्या टिप्पणी की यह भी आपको बताते हैं और क्या वजह बताई है वो भी हम आपको बताएंगे। तो आम आदमी पार्टी की ओर से जो लगातार कोशिश की जा रही थी कि उनके नेता को बेल मिल जाए, उसी के मद्देनजर लगातार मनीष सिसोदिया अपनी बेल डाल रहे थे। जब हाई कोर्ट से पूरी तरह से वो विफल रहे, उसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। सुप्रीम कोर्ट में भी जब उन्होंने याचिका दी थी तब भी उसे नहीं एक्सेप्ट किया गया, लेकिन आखिरकार जब उन्होंने बदलाव किया याचिका में और यह कहा कि उन्हें जो देर हो रही है उनकी इस पूरे मामले में, क्योंकि उन्हें 6 महीने का वक्त बताया गया था 2023 में अक्टूबर में, लेकिन 6 महीने से ज्यादा का वक्त हो चुका है, स्पीडी ट्रायल नहीं हुआ, उसके बाद ही उन्होंने ये याचिका दायर की थी जिसको एक्सेप्ट किया गया।
आम आदमी पार्टी के सांसद स्वाति मालीवाल ने मनीष सिसोदिया की बेल पर खुशी व्यक्त की है। मालीवाल ने कहा है कि उम्मीद है कि जब वो लीड लेकर सरकार को सही दिशा दिखा सकेंगे और सरकार जो है दिल्ली में वो अब सही दिशा पर चलेगी।
मुझे बहुत खुशी है कि मनीष सिसोदिया जी को बेल मिली है और मैं अब आशा करती हूँ कि दिल्ली सरकार को वो लीड करेंगे और अच्छे से काम करेंगे।
और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी खुशी व्यक्त की है। उन्होंने कहा कि मुझे उम्मीद है कि सबको न्याय मिलेगा। अखिलेश ने कहा कि जेल में बंद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को भी न्याय मिलेगा।
खासकर आप पार्टी के जितने नेता जेल में हैं, अरविंद केजरीवाल, उन्हें भी न्याय मिलेगा।
और इस वक्त मेरे साथ मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। अतुल भाटिया इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, अनामिका गौड़ आम आदमी पार्टी के दफ्तर में मौजूद है और सीधे कुमार सोनू भी हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आम आदमी पार्टी के दफ्तर चलते जहां अनामिका है। अनामिका, फिलहाल वहां पर हमने देखा जश्न का माहौल था, वहां पर सौरभ भारद्वाज भी थे। पार्टी के दफ्तर में क्या बताया जा रहा है, क्या यहां से तमाम नेता जाएंगे रिसीव करने के लिए तिहाड़ जेल, या फिर किस तरह से स्वागत समारोह किया जाएगा?
संजय जी, संजय सर मेरा लाइव है। नहीं सर, मेरा रिएक्शन नहीं हो पाएगा। देखिए संजय सिंह इस समय अभी सभी बड़े नेताओं को मिठाई खिला रहे हैं, जश्न का माहौल है अमित आम आदमी पार्टी में, सभी में खुशी है क्योंकि मनीष सिसोदिया उनके केजरीवाल के बाद सबसे बड़े नेता थे, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री रहे थे। सर, सर आज देखिए इस समय सभी बड़े नेता धीरे धीरे करके आम आदमी पार्टी ऑफिस पहुंचने शुरू हो गए हैं और अब एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी आम आदमी पार्टी के सभी बड़े नेताओं की तरफ से और इस पे बयान दिया जाएगा।
जी।
जैसे कि सौरभ भारद्वाज कह चुके हैं कि ये एक बड़ी जीत है उनके लिए, क्योंकि 17 महीनों से ये लड़ाई लड़ी जा रही थी। मनीष सिसोदिया 530 दिन तक अंदर थे और अब जाके उन्हें सुप्रीम कोर्ट से बेल मिली है। दिल्ली में इलेक्शन आने वाले हैं तो ये सभी कार्यकर्ताओं के लिए एक बूस्ट भी रहेगा, क्योंकि अरविंद केजरीवाल के बाद, मुख्यमंत्री के बाद मनीष सिसोदिया थे जो सब कुछ देखते थे और अब उनका बाहर आना आम आदमी पार्टी के लिए एक राहत की बात है और एक बड़ी खबर।
जी बिल्कुल अनामिका, आप कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आपने संजय सिंह से बात करने की कोशिश की थी लेकिन वो अभी अपने कार्यकर्ताओं के साथ व्यस्त थे, लेकिन उसके बाद आप जाने की कोशिश कीजिएगा। आखिरकार पार्टी का क्या प्लान है, कौन-कौन से नेता जा सकते हैं या कि सिर्फ परिवार के लोग ही जाएंगे? अब परिवार क्या कर रहा है और परिवार के लिए आज का दिन बहुत ही खास है मनीष सिसोदिया के लिए। कुमार सोनू उनके घर के बाहर मौजूद है। कुमार सोनू, इस वक्त घर में किस तरह की हलचल आपको देखने को मिली है, या फिर कोई नेता है या परिवार के लोग हैं जो घर पर आए हो मुलाकात करने के लिए?
देखिए अमित, अभी कुछ देर पहले जैसे ही मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिली है, उसके बाद संजय सिंह की पत्नी जो है अनीता सिंह, वो घर पर पहुँची है। घर में जो है जश्न का माहौल है और तमाम मिठाइयां वगैरह जो है इस वक्त घर में मंगाई गई हैं और एक दूसरे को मिठाई खिला रही है। फिलहाल इस वक्त मनीष सिसोदिया की जो पत्नी है वो घर के अंदर ही मौजूद है। अनीता सिंह जो कि संजय सिंह की पत्नी है वो कुछ देर पहले पहुंची है। तो खुशी का माहौल, चाहे वो मनीष सिसोदिया का घर हो या फिर अरविंद केजरीवाल का या फिर आम आदमी पार्टी का दफ्तर, तमाम जगह जो है खुशी का माहौल है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के दूसरे बड़े नेता हैं केजरीवाल के बाद जो है दूसरा नंबर अगर किसी का आता है तो मनीष सिसोदिया का आता है और मनीष सिसोदिया बड़े नेता है। तो 17 महीने बाद जो है दिल्ली की तिहाड़ जेल से आबकारी घोटाले मामले में मनीष सिसोदिया को बेल मिली है और 17 महीने बाद वो बाहर आएंगे। और तिहाड़ सोर्सेज का ये कहना है क्योंकि मनीष सिसोदिया को गेट, जेल नंबर 1 में रखा गया है और जो जेल नंबर 1 में होता है, जो भी जो विचाराधीन कैदी है या दूसरा, उसको 3 नंबर से ही एग्जिट दिया जाता है। लेकिन अगर सुरक्षा का कंसर्न होता है, अगर दिल्ली पुलिस जो है सुरक्षा का हवाला देती है तो हो सकता है दूसरे गेट से भी निकाला जाए। जैसे कि लास्ट टाइम जब एक अंतरिम राहत देते हुए चुनाव के दौरान कुछ दिनों की बेल अरविंद केजरीवाल को दी गई थी प्रचार के लिए, तो भी अरविंद केजरीवाल को 3 नंबर गेट की जगह दूसरे गेट से निकाला गया था। तो फिलहाल तमाम जो पूरा प्रोसेस है, अब आम आदमी पार्टी के जो वकील हैं उस पूरा प्रोसेस को करने प्रोसेस को पूरा करने में लग गए हैं। अभी सुप्रीम कोर्ट का जो बेल ऑर्डर है वो लोअर कोर्ट यानी राउज एवेन्यू कोर्ट जाएगा, वहां से जो है पूरा परवाना तैयार होगा जो कि तिहाड़ जेल प्रशासन को भेजा जाएगा। तिहाड़ जेल प्रशासन उसको वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद तमाम जो अपनी कागजी कार्रवाई है तिहाड़ प्रशासन वो करेगा और उसके बाद मनीष सिसोदिया जेल से बाहर आएंगे। तो माना जा रहा है इस पूरे प्रोसेस में तकरीबन शाम 4 से 5 बजे तक का समय लग सकता है। और फिलहाल तिहाड़ जेल के बाहर भी एक बड़ा जश्न जैसा माहौल हो सकता है, वहां कार्यकर्ता जुट सकते हैं।
जी
जैसा कि लास्ट टाइम देखा था जब अरविंद केजरीवाल को जमानत मिली थी कुछ दिनों की प्रचार करने के लिए, तो उस दौरान भी बड़ी संख्या में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और केजरीवाल के समर्थक वहां पे पहुंचे थे। तो लिहाजा उम्मीद यही की जा रही है कि वहां पर भी जो है कुछ इसी तरह का होगा।
जी
अब देखना यह है कि इस जेल से छूटने के बाद मनीष सिसोदिया सीधा घर आते हैं या
ठीक है। तो कुमार सोनू, आपके आपके जरिए कम से कम इतना तो पता लग गया कि कुल मिलाकर जो वक्त है थोड़ा और लगेगा, शाम का वक्त हो सकता है जब मनीष सिसोदिया जेल से बाहर आएंगे। लेकिन ये जो सारा मामला अनफोल्ड हुआ, ये सारे जो घटनाक्रम कहां से हुए, सुप्रीम कोर्ट से हुए, जहां पर इस वक्त अतुल भाटिया हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अतुल, अब कोर्ट ने कई सारी चीजें कही हैं, वो आप जरूर बताइएगा, लेकिन दो ऐसी चीजें जो मैं आपसे जानना चाहूंगा और इसके क्या मायने हैं आगे चलकर। पहली चीज है कि स्पीडी ट्रायल का अधिकार था वो नहीं मिला, देरी हुई मुकदमे में, जिसके वजह से उनको ये जमानत मिली। और दूसरी बात है कि सबूतों से छेड़छाड़ का मुद्दा नहीं रहा, क्योंकि तमाम सबूत इस वक्त एजेंसीज के पास हैं। ये आने वाले जो केसेस अभी भी चल रहे हैं उस पर भी किस तरह से इंपैक्ट कर सकता है?
देखिए अमित, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यहां पर यह है कि जो ईडी और सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन है उन मेरिट्स के ऊपर आज सुप्रीम कोर्ट नहीं गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिस तरीके से 17 महीने से ज्यादा से जो मनीष सिसोदिया है वो जेल में बंद हैं, उनको सजा नहीं हुई है, तो आखिर कितने समय तक उनको जेल के अंदर रखा जा सकता है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो जेल है वो अपवाद है और इसके अलावा जो बेल है वो रूल है। तो यही कारण रहा कि बड़ी राहत जो है वो आज मनीष सिसोदिया को मिली। जो ईडी की इन्वेस्टिगेशन है उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कोई टिप्पणी नहीं की है।
जी
जल्द ट्रायल शुरू होना चाहिए था, वो नहीं हुआ।
तो बेल रूल है और जेल अपवाद है, लेकिन अगर ट्रायल में देरी हो रही है तो किसी को आप अनिश्चित काल के लिए जेल में नहीं रख सकते।
इसके ऊपर ईडी लगातार ये।
एक संदेश सुप्रीम कोर्ट की ओर से आया है। अब सिसोदिया को बेल मिलने के बाद आम आदमी पार्टी की बयानबाजी पर बीजेपी ने पलटवार किया है। दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा है कि मनीष सिसोदिया को सिर्फ बेल मिली है, अपराध मुक्त नहीं हुए हैं। सचदेवा ने कहा कि केजरीवाल और सिसोदिया ने शराब घोटाले में कमीशन लिया है और इसका फैसला जनता की अदालत में होगा।
आम आदमी पार्टी के जो नेता सत्यमेव जयते लिख रहे हैं, जरा पिछले हफ्ते के माननीय सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद अपने किए हुए वक्तव्य को पढ़ लें। कैसी बौखलाहट थी, किस तरह का उनका व्यवहार था। लेकिन हम ये जानते हैं कि शराब नीति घोटाले में मनीष सिसोदिया को बेल मिली है और किसी भी अपराधी को बेल मिलना वो अपराध मुक्त होना नहीं होता है। जांच अभी चल रही है, साक्ष्य कोर्ट के सामने आएंगे। अरविंद केजरीवाल हो, मनीष सिसोदिया हो या बाकी लोग हो, इन सब ने शराब नीति घोटाले में कमीशन खाई है, दलाली खाई है और ये फैसला जनता की अदालत में सबके सामने होगा।